Hey, what's up everyone? Welcome back to my YouTube channel where I share with you college girl weekly skin care and सारी चीज़ें नेचुरल है, DIY है। So first is a face cleanser. Face clean करने के लिए मैंने यहाँ पर कोई फेस वॉश का यूज़ नहीं किया है। सिंपली मैंने यहाँ पर ग्राम फ्लोर यानी कि बेसन और वाटर का वाटर ऐड करके अपने फेस पर अच्छे से मसाज किया है दो से तीन मिनट के लिए एंड इसको थोड़ी देर के लिए अपने फेस पर ड्राई होने देना है। देन आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। ये आपके फेस को प्रॉपर क्लीन करने में हेल्प करेगा। Second is a scrub. So cleansing के बाद अब बारी आती है स्क्रब की। तो वीक में आपको एक बार स्क्रब करना चाहिए, ये सबको पता है, बट जिनके अड़ियल जितनी ब्लैक एंड वाइट हेड हैं सो वो वीक में दो से तीन बार भी स्क्रब कर सकती है, बट केमिकल वाला ना हो, आप उसको नेचुरली घर पर बनाकर यूज़ करिए, वो बहुत अच्छा होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कॉफ़ी, राइस फ्लोर और इसमें मैंने ऐड किया था कोकोनट ऑयल, इन तीनों का मिक्स करके मैंने अप्लाई किया है। Yes, coconut oil dry skin वालों के लिए होता है, बट summers में स्किन हमारी ऑयली होती है। पर गाइस कुछ टाइम से मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई फील कर रही है, इसलिए मैंने इस बार कोकोनट ऑयल का यूज़ किया है स्क्रब में। आप इसमें योगर्ट का यूज़, सॉरी, आप इसमें वाटर का यूज़ कर सकते हो। स्क्रब के बाद आज मैं चारकोल का यूज़ करने वाली हूँ, बिकॉज़ ये आपके ब्लैक एंड वाइट हेड को निकालने में बहुत हेल्प करता है और मेरे पास में ये काफ़ी टाइम से पड़ा हुआ था, तो ये वेस्ट ना हो, इसलिए मैं आज इस मास्क को यूज़ कर रही हूँ। इसे आपको अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई करना है एंड इसको प्रॉपर ड्राई होने देना है। उसके बाद इसको ईजिली रिमूव करना है आपको। गाइस ये बहुत हार्ड होता है एंड इसको रिमूव करना उतना ही मुश्किल होता है, बिकॉज इसको रिमूव करते करते अच्छे अच्छे रोने लगते हैं। सो, इसको अच्छी तरीके से बहुत ही लाइट हैंड से आपको रिमूव करना है, अपने आप को मतलब ज़्यादा खींचना मत स्किन को। एंड नोज़ के नोज़ के पास वाले एरिया पर तो आपको सच्ची में रोना ही आ जाएगा। तो गाइज मैंने इसको थोड़ा सा रिमूव करने के बाद ना मैंने क्या किया, वाटर लिया, अपने फेस को थोड़ा सा गीला किया। उसके बाद मैंने अपने फेस को सारा जो भी चारकोल फेस मास्क है सारा क्लीन आउट कर लिया है। देन मैंने अपने फेस को वाटर से क्लीन कर लिया। आफ्टर क्लीनिंग बहुत अच्छा ग्लो आता है आपके फेस पर। नेक्स्ट स्टेप इज़ होता है हमारा फेस मास्क का। तो फेस पैक यानी कि DIY मैंने जो बनाया है, मैंने यहाँ पे बीट रूट पाउडर लिया है, प्लस मैंने इसमें वाटर ऐड किया है, रोज़ वाटर। दो चीज़ों से मिलकर बनाया ये फेस पैक बहुत अच्छा होता है एंड summers में ये आपकी स्किन का पिंक पिंक सा ग्लो देता है, आपकी स्किन क्लीन फ्रेश नज़र आती है, कूल भी नज़र आती है। तो आप इस वाले फेस पैक को यूज़ कर सकते हो इन summers या इन विंटर, जब भी आपका दिल करे आप यूज़ कर सकती हो। बहुत अच्छा ग्लो देता है आपकी स्किन को, नेचुरल सा पिंक पिंक कर देता है ये। आप इसको डेली भी यूज़ कर सकते हो, अच्छा होता है आपकी स्किन के लिए।
इसको क्या करिए, आप बनाकर ना कुछ टाइम के लिए फ्रिज में रख दीजिए, because ये ठंडा भी हो जाएगा तो आपको ये कूल फ्रेश ना भी देगा। इसको ड्राई होने के बाद अपने फेस को मैं अच्छे से एक हैंड टॉवल की हेल्प से क्लीन कर लूँगी। देन मैं अपने फेस को वॉश कर कराती हूँ, आपको दिखाती हूँ कि कितना अच्छा पिंक पिंक सा ग्लो आया है। सो नेक्स्ट स्टेप इस होता है हमारा आइस क्यूब मसाज। तो मैंने यहाँ पे ना बहुत मोटी, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी मैंने बर्फ़ ली है आइस, यानी उसको कॉटन टॉवल के हेल्प से मैं अपने फेस पर दो से तीन मिनट या पाँच मिनट के लिए बहुत ही अच्छे से मसाज करूँगी, जब तक ये बर्फ़ पूरी पिघल ना जाए, पूरी मतलब ये मेल्ट ना हो जाए। मैं इस आइज़ को अपने फेस पर पूरी अच्छे तरीके से अप्लाई करूँगी। एंड ये summers में एक बेस्ट ऑप्शन होता है आपकी स्किन के लिए, because गर्मियों में स्वेट की प्रॉब्लम बहुत होती है, स्मेल आती है, बैड ओडर आती है, तो ये आपकी स्किन को ना फ्रेशनअप अट्रैक्टिव दिखाने में अच्छा करता है ये आपके फेस को। आप इसको summers में डेली अप्लाई कर सकते हो। ये आपके स्किन को ग्लोइंग बनाने में हेल्प करता है, साथ ही आपको डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है उनको प्रिवेंट करने में हेल्प करता है। बहुत सारी स्किन की प्रॉब्लम को रिड्यूस करने में ये हेल्प करता है। आपकी स्किन को नेचुरल सा ग्लो भी देता है एंड आपकी लुक को अट्रैक्टिव और कूल फ्रेशनअप बनाने में हेल्प करता है। आप इसको डायरेक्टली भी अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है। हाँ, कुछ टाइम के लिए आपका फेस रेड हो जाता है, बट वो वापस बट वो वापस नॉर्मल हो जाता है गाइस। तो मैंने इसको डायरेक्टली भी बहुत बार यूज़ किया है, रेड फेस हो जाता है फिर नॉर्मल हो जाता है। या फिर आप कॉटन टॉवल की हेल्प से भी अपने फेस पर अच्छे से मसाज कर सकते हो, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो आप उस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हो। बट summers में ये स्टेप आपको डेली फॉलो करना चाहिए गाइस। आपकी स्किन इससे बहुत ज़्यादा कूल और फ्रेश रहती है काफ़ी टाइम तक, एंड आप स्वेट फ्री भी रहती है आपकी स्किन। तो मैं तब तक अपने फेस पर मसाज करूँगी जब तक ये बर्फ़ पूरी मेल्ट ना हो जाए, पूरी ये मेरे फेस पर अच्छे से लग ना जाए। तो मैं पूरी बर्फ़ को अपने फेस पर अच्छे से मसाज करने के बाद मैंने आपको दिखाया है कि मेरे फेस कितना ज़्यादा कूल फ्रेश नज़र आ रहा है एंड पिंक पिंक सा ग्लो भी नज़र आ रहा है। तो ये वो ग्लो होता है जो आपको विदाउट मेकअप मिलता है, इसलिए गाइस आपको अपने स्किन केयर पर प्रॉपर ध्यान देना चाहिए। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye guys.